Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. साल 2020 कोविड के दौरान भारत समेत पूरे दुनिया में लॉकडाउन लग गया था, जिसके कारण एक्सपोर्ट इंपोर्ट खासा प्रभावित हुआ और शायद तभी जाके हमें ये मालूम पड़ा कि हम एक दूसरे के ऊपर कितना ज्यादा डिपेंडेंट हैं। वैसे तो हमें बहुत सारी चीजों का कमी खल रहा था, लेकिन एक चीज जो सबसे ज्यादा नोटिसेबल रहा वो ये रहा कि किस तरीके से हम महज कुछ देशों के ऊपर डिपेंडेंट हैं semiconductor को लेके। इन्हीं सब चीजों को देखते हुए साल 2021 के दिसंबर में गवर्नमेंट ऑफ india ने कुछ स्टेप्स लिए, जिसके तहत उनका ये अटेम्प्ट था कि chip manufacturing कंपनीज को भारत में बुलाया जाए और किसी भी तरीके से उनको इंसेंटिव दिया जाए ताकि उनको ये लगे कि भारत एक सूटेबल देश है जहां पे वो अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेट कर सकते हैं। एक बात मैं बहुत ही साफ और स्पष्ट कर दूं कि chip manufacturing अपने आप में इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जिसको कि शायद आप शब्दों में समझा नहीं सकते हैं। अगर किसी भी तरीके से chip manufacturing का एक यूनिट भी अगर आपके देश में लग जाता है और किसी भी तरीके से अगर आपका देश का उस यूनिट के ऊपर मोनोपोली हो जाता है, तब भी वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और साथ में हमारे आसपास या आपके दिमाग में कोई भी ऐसा देश आ रहा जो आपको लगता हो कि वो देश इलेक्ट्रॉनिक्स में काफी अच्छा है, तो एक चीज आप नोटिस करेंगे कि वो देश इन हाउस semiconductor को मैन्युफैक्चर करता है। फॉर एग्जाम्पल ताइवान हो गया, साउथ कोरिया हो गया, चाइना हो गया, यूएस हो गया, और बीते कुछ सालों में यूरोपियन यूनियन भी बढ़ चढ़कर बजट को एलोकेट कर रहे हैं और अलग-अलग देशों के जो chip manufacturing कंपनीज है उनको अपने देश में इनवाइट कर रहे हैं। यहां से हमें एक चीज तो समझ में आ गया कि semiconductor का जो फ्यूचर है वो काफी ब्राइट है और अगर किसी भी तरीके से किसी भी देश को ये लगता है कि वो ग्लोबल सुपर पावर बनना चाहता है तो वो semiconductor को इग्नोर नहीं कर सकता है। चाहे वेपन्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हो गया या वैसे कंपनीज जो काफी हाई एंड गाड़ियों को बनाते हैं या अपने गाड़ियों के पार्ट को असेंबल करते हैं, उनको अपने देश में बुलाना काफी मुश्किल होता है। जब भी कोई इतनी बड़ी-बड़ी कंपनीज आपके देश में किसी भी तरीके से यूनिट को सेट करते हैं तो वो बहुत सारी चीजों का ध्यान रखते हैं। उसमें से कुछ है कि आपके देश में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है या नहीं, आपके देश का जो मैन पावर है वो कितना स्किल्ड है और जो प्रोमिसेस किए गए हैं आपके सरकार के द्वारा, कहीं ऐसा तो नहीं कि अगर सरकार बदल जाए तो उन सब प्रोमिसेस को फुलफिल ना किया जाए। ये सब तो वो कुछ बातें हैं जो आपको हमको आर्टिकल्स वगैरह पढ़ने से समझ में आ जाते हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे कॉम्प्लेक्स इश्यूज होते हैं जो कि एग्जिस्ट करता है। और साथ में कोई भी देश ये नहीं चाहेगा कि उसके देश के जो अच्छे-अच्छे कंपनीज हैं वो बाहर देश में जाए और वहां पे इन्वेस्टमेंट करे और किसी भी तरीके से सामने वाले देश को मजबूत बनाए। और इसमें और भी बहुत सारे जियोपॉलिटिकल एंगल्स इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन फिर भी ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो किसी भी तरीके से जो फ्यूचर का ट्रेंड है उसको समझे और उसके हिसाब से काम करे। जो एज पर गवर्नमेंट डेटा है उसके हिसाब से भारत में chip manufacturing का चार प्रोजेक्ट है, जिसका कि जो टोटल कॉस्ट है वो सम अराउंड पड़ता है वन लाख फोर्टी एट करोड़, जो कि अपने आप में काफी ह्यूज अमाउंट है भारत के पर्सपेक्टिव से। लेकिन अगर आप chip manufacturing के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो ये अमाउंट अपने आप में काफी छोटा है, जहां पे जो हमारा केंद्र सरकार है वो फिफ्टी 9000 crore इन्वेस्ट करेंगे एज एन इंसेंटिव। तो कहने का मतलब है कि जब तक आप सामने वाले कंपनी को एक अच्छा ऑफर नहीं देंगे तब तक उसके पास कोई खास ऐसा वजह रह नहीं जाता है कि वो आपके देश में आके इन्वेस्टमेंट करे। और साथ में जो राज्य सरकार है उनको भी ये कहा गया है कि जो जमीनों का एलोकेशन होता है या जो कंपनीज को दिया जाता है वो भी आप कोशिश करें कि उनको फ्री का दें और साथ में जो बिजली का यूनिट है वो भी उनको आप कम दर पे दें। तो कहने का यहाँ पे ये मतलब है कि किसी भी देश का डेवलपमेंट में या खास करके भारत के डेवलपमेंट में जितना केंद्र सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है उतने ही राज्य सरकारों की भी बनती है। अगर हम सरकार की मजबूरी के बारे में बात करें तो क्योंकि भारत एक बहुत ही बड़ा देश है, जनसंख्या दुनिया में सबसे अधिक है, बहुत सारे हमारे देश में वेलफेयर प्रोग्राम्स वगैरह चलते रहते हैं, तो ये किसी भी सरकार के लिए एक बहुत ही बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन खड़ा हो जाता है कि वो किस प्रोजेक्ट में कितना पैसे को इन्वेस्ट करें। कहने का मतलब है कि हमारे लिए डिफेंस भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इंपॉर्टेंट हमारे लिए इंफ्रास्ट्रक्चर है, उतना ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए आज के डेट में जो नए नए स्टार्टअप्स है वो भी आ रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि जब आप आर्टिकल्स वगैरह को पढ़ना शुरू करेंगे तब जाके आपको एग्जैक्टली ये समझ में आएगा कि किसी भी सरकार के लिए कितना कॉम्प्लिकेटेड होता है पैसे को एलोकेट करना। और अगर आप किसी भी तरीके से अपने कहे हुए प्रोमिसेस पे अगर आप नहीं उतरते हैं तो वो मार्केट में आपके देश को लेकर काफी एक खराब रेपुटेशन देता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो पिछली कंपनी होती है या जो कंपनी आने वाली होती है वो आपके देश में आके इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। Tata ग्रुप और ताइवान की एक बहुत ही बड़ी chip manufacturing कंपनी है जिसका नाम है Powerchip Semiconductor Manufacturing Corporation. इन दोनों के बीच में कोलैबोरेशन होता है fabrication प्लांट को लेके, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि इसका जो लमसम कीमत पड़ेगा यानी कि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप करने का जो कीमत पड़ेगा वो सम अराउंड 91,000 crore पड़ने वाला है। और साथ में जितना इंपॉर्टेंट मैन्युफैक्चरिंग होता है उतना ही इंपॉर्टेंट असेंबलिंग भी होता है और टेस्टिंग भी होता है। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें chip manufacturing के बारे में तो fabrication का जो प्रोसेस होता है वो एज कंपेयर टू असेंबलिंग का प्रोसेस या टेस्टिंग का प्रोसेस है कहीं ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो कहने का यहाँ पे ये मतलब है कि जब आपके देश में इतना हाई एंड टेक्नोलॉजी का कोई भी कंपनी जब इन्वेस्टमेंट करता है तो वो पूरा का पूरा यूनिट लेके आपके देश में नहीं आता है, बल्कि वो फेज वाइज आपके देश में इन्वेस्टमेंट करता है। वो ये चेक करता है कि किस तरीके से आपका देश का रिस्पॉन्स है। अब क्योंकि प्रेजेंट सिचुएशन में कोई भी ऐसा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं है जिसमें कि semiconductor का इस्तेमाल नहीं होता है, तो अगर किसी भी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ india ये सक्सेसफुल हो जाते हैं भारत को एक semiconductor हब बनाने में, तो ये डेफिनेटली जो भारत का इकोनॉमी है उसको बूस्ट करेगा और यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा रोजगार का एक अपॉर्चुनिटी को डेवलप करेगा। और साथ में जब कंपोनेंट इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है तो ये कहीं ना कहीं आपको एक geopolitical एडवांटेज देता है जहां पे आप दूसरे देश को अपने ऊपर डिपेंडेंट कर सकते हैं। अगर आज यूएसए चाइना के ऊपर या चाइना यूएस के ऊपर डिपेंडेंट है तो उसके वजह भी यही है कि ना ही तो यूएस की इकॉनमी बगैर चाइना का सरवाइव कर पाएगा, ना ही तो जो चाइनीज इकॉनमी है वो सरवाइव कर पाएगी यूएस के बिना। तो कहने का मतलब है कि जब तक आप सामने वाले को इतना ज्यादा डिपेंडेंट नहीं बनाते हैं अपने ऊपर, तब तक आपका मोनोपोली स्टैब्लिश नहीं हो सकता है। और कोई भी देश अगर आज के टाइम पे एक ग्लोबल सुपर पावर है तो वो इसी वजह से है क्योंकि उसके पास कुछ ना कुछ ऐसे यूनिक चीज हैं जिसके कारण पूरे दुनिया उसके ऊपर डिपेंडेंट है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.